Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों आज के वीडियो हम लोग बात करेंगे, नॉर्मली आप लोग देखते हैं कि banking sector से जुड़े कितने सारे फ्रॉड्स होते रहते हैं और उस- उससे ही कुछ मिलता जुलता एक फ्रॉड के बारे में हम लोग आज की न्यूज़ में कवर करने वाले हैं, जिसमें आप देखेंगे जो कि आप जानते हैं ज़्यादातर लोग यूज़ भी करते होंगे इसको, BharatPe के नाम से जो है एक ऐप है कि उस उसके मैनेजमेंट के जो डायरेक्टर्स हैं उनकी मिली भगत से किस तरह से करोड़ों रुपए का हेरफेर किया जा रहा है, जिसको कि अभी पकड़ा गया है जांच में और उस पर भी और ज़्यादा बहुत चीज़ें ओपन होने वाली है। और मतलब लालच के चक्कर में ये लोग क्या से क्या करने को, क्या से क्या कर जाते हैं इनको भी नहीं पता होता। बस इनको खाने को चाहिए, कैसे भी हराम का पैसा अपनी जेब में अपने पिछवाड़े में डालना है इन लोगों को, वो मतलब अति कर रखी है इन लोगों ने। तो चलो दोस्तों न्यूज़ कवर कर लेते हैं। दोस्तों न्यूज़ छपी है मनी कंट्रोल डॉट कॉम में। अ, गलत पेमेंट फर्जी वेंडर्स, जानिए BharatPe के जांच में क्या-क्या सामने आया है। मतलब दोस्तों BharatPe में फ्रॉड का कुछ मामला सामने आया था तो उसकी जांच करवाई गई है। तो ये रिपोर्ट उन्हीं की है, ashneer ग्रोवर जो कि उनके एक डायरेक्टर थे बेसिकली। सो अभी हम लोग पढ़ लेते हैं इसके बारे में। BharatPe के मैनेजिंग डायरेक्टर ashneer ग्रोवर की मुश्किलें बढ़ रही हैं। Risk advisory firm Alvarez and Marsal की जांच में चौंकाने वाली चीजें सामने आई। मतलब BharatPe जो कंपनी है उसको कुछ डाउट हुआ था तो उसने ये जो एडवाइजरी फर्म है इसको अ, अ, हायर किया था ऑडिट करने के लिए कि क्या झोल चल रहा है, कुछ पता कीजिए इसमें। BharatPe कंपनी के practices, accounting, approval process, expenses और हायरिंग की व्यापक जांच करा रही है, जो कि कंपनी जांच कर रही है। इसके लिए कंसल्टेंसी फर्म पीडब्ल्यूसी की भी सेवाएं ली जा रही है। ओके, उधर आरबीआई ने भारत, आरबीआई भी अब, अब इतना झोल हो गया ना, तो ये सोए चाचा जी होते हैं हमारे, जो हर घर में एक, एक चाचा जी लगभग मिलते हैं आपको, अभी आरबीआई चाचा जी सो के अब उठ रहे हैं। उधर आरबीआई भी BharatPe में गवर्नेंस मामले का पालन का पता कर रहा है। मतलब जब से नहीं कर रहा था, अब जब आधी चीजें खुल के आ गई सामने तब इनकी आंख खुली है, ये कुंभकर्ण जागे हमारे और अभी अपना काम करना स्टार्ट कर रहे हैं। इसकी वजह से BharatPe unity small finance bank, देखिए यहाँ पर देखिए ये फिर से banking sector से जुड़ा हुआ मामला है। BharatPe unity small finance bank के प्रमोटर में से एक हैं। अभी कौन है प्रमोटर? ये प्रमोटर, इनकी शक्ल आप देख रहे हैं, ये प्रमोटर हैं BharatPe के। तो इनकी वजह से एक मामला फंसा है पूरा, जिसके से पूरे भारत पे ब्रांड की ऐसी तैसी होने वाली है, ऐसा लग रहा है, जो सिचुएशन लग रही है इस, इस हिसाब से। आरबीआई का लाइसेंस बैंक तभी देता है जब उसके प्रमोटर को फिट और प्रॉपर पाया जाता है। कई बार सो जाता है, ऐसा भी लगता है इस, इस, इस हिसाब से जो अभी हालत नजर आ रही है। उसका कॉर्पोरेट गवर्नेंस का रिकॉर्ड भी अच्छा होना जरूरी है। तो इसका मतलब ये नहीं दोस्तों कि अगर आपका बैंक है तो सब कुछ अच्छा चल रहा हो, बैंकों में सबसे ज़्यादा आजकल झोल हो रहा है, तो बहुत ध्यान से दीजिए, अपने सेविंग के पैसे पे खास तौर पर नजर रखिए और बैंक पे भी नजर रखिए। अल्वारेज एंड मार्शल की ने अपनी रिपोर्ट 24 जनवरी को BharatPe के बोर्ड को सौंपी थी। मतलब अभी, अभी ये पिछले लास्ट वीक ये सौंपी गई रिपोर्ट। इसमें फाइनेंशियल फ्रॉड होने की जानकारी दी गई, जिसमें से साफ साफ बोल दिया कि वहाँ पर BharatPe में फाइनेंशियल फ्रॉड हुआ है। बताया जाता है कि इसके दो मुख्य आधार हैं। अब किस क्या बेस है वो बताया गया इसमें। इसमें से पहला रिक्रूटमेंट घोटाले से जुड़ा है, मतलब जो न्यू एम्प्लॉयज़ की हायरिंग है उससे जुड़ा है, और दूसरा ऐसे वेंडर्स को पेमेंट से जुड़ा है जो वास्तव में है ही नहीं। मतलब कहने का मतलब है कि इन लोगों ने ऐसे लोगों की गांड में पैसा डाल दिया जिनकी तो गांड ही नहीं है, जो लोग ही नहीं है। इतनी लूट मचा रखी, इतना हराम का पैसा खाने के लोगों को आदत पड़ जाती है ना, जो मैनेजमेंट के लोग होते हैं, जिसका कोई अंदाजा नहीं है। अब पढ़ लेते हैं आगे। दरअसल भारत पे की स्थापना के बाद से ashneer, ashneer ग्रोवर की पत्नी, ये ashneer ग्रोवर है यहाँ पर, की पत्नी माधवी ग्रोवर कंपनी में बड़ी हिस्सेदारी संभाल रही थी। वह प्रोक्योरमेंट और एडमिन डिपार्टमेंट की हेड थी। मतलब हम तो डूबेंगे सर, हम तुम्हें भी नहीं डूबेंगे। मतलब पहला तो डायरेक्टर और दूसरा उसकी पत्नी, जो कि बड़ी जिम्मेदारी संभाल ली थी, और इतनी बड़ी जिम्मेदारी संभाली थी कि 50 करोड़ का झोल पा ले, पाया गया है। अब जिम्मेदारी में आगे बढ़ते हैं, क्या क्या कैसे जिम्मेदारी संभाली गई है उसकी। भारत पे एचआर कंसल्टेंट के जरिए एम्प्लॉयज़ का रिक्रूटमेंट करती थी। मतलब भारत पे ने ये बता रखा था कि वो एम्प्लॉयज़ का जो रिक्रूटमेंट करती थी वो एचआर कंसल्टेंट के जरिए करती थी, इसके लिए वो एचआर कंसल्टेंट को फीस चुकाती थी। ये उन्होंने मैनेजमेंट को बताया है। जांच में पाया गया है कि कंपनी खुद स्टाफ की भर्ती करती थी, मतलब खुद वो प-, वो जो भर्ती करते थे वो खुद करते थे, लेकिन जो फीस चुकाई जाती थी वो कई स्टाफिंग कंपनियों को चुकाई जाती थी, जिनका कि इस रिक्रूटमेंट से कोई लेना देना नहीं होता था। मतलब उन्होंने ये दिखाया है कि वो जो हायरिंग कर रहे हैं वो कर रहे हैं हायरिंग थर्ड पार्टी के थ्रू, और थर्ड पार्टी को फीस पे कर रहे हैं, और ऐसी थर्ड पार्टी जो कि पैदा ही नहीं है, जो कि है ही नहीं एक्चुअली में। पता चला है कि ये कंपनी आपस में जुड़ी हुई थी, जो कि हमेशा होता है कि जब झोल पाया जाता है तो सीधी सी बात है सब कहीं ना कहीं जुड़े होते हैं, और इनका कनेक्शन माधुरी ग्रोवर से है। मतलब जो इंडी, जो डायरेक्टर है उनमें से एक, उसकी वाइफ से सारा सारा कनेक्शन साफ साफ नजर आया है इनको, इनकी छानबीन में। ए एंड एम ने रिक्रूटमेंट कंपनियों को चुकाई गई फीस के दस्तावेज के इनवॉइसेस देखे हैं। भारत पे को ज्वाइन कर चुके कर्मचारियों ने इनवॉइस में दी गई ज्वाइनिंग तारीख को कंफर्म किया है, लेकिन इन कर्मचारियों ने उन हायरिंग फर्मों के जरिए रिक्रूट किए जाने से इनकार किया है जिनमें भारत पे ने जिन्हें भारत पे ने इसके लिए फीस चुकाई है। उन्होंने यह भी कहा है कि उन्हें इस फर्म के बारे में कोई जानकारी नहीं। मतलब यहाँ पे साफ-साफ पता चल रहा है कि जो इनवॉइसेस दिखाई हैं, जो एम्प्लॉयज़ ने ज्वाइनिंग की है, एम्प्लॉयज़ ने ज्वाइनिंग जब की है तो उन्होंने साफ बोला है कि हाँ उनकी ज्वाइनिंग उसी डेट पर हुई है जो डेट उसमें दिखा रखी है इनवॉइसेस में, लेकिन उन्होंने साफ मना कर दिया कि उनकी जो ज्वाइनिंग हुई है वो किसी भी थर्ड पार्टी के थ्रू नहीं हुई है, किसी भी रिक्रूटमेंट एजेंसी के थ्रू नहीं हुई है, और ना उन इन एजेंसीज के बारे में जानते हैं। उन एम्प्लॉयज ने साफ साफ क्लियर कर दिया। तो यहाँ एक मामला तो पकड़ा गया है। अब कम से कम 3 मामलों में पाया गया है कि माधुरी ग्रोवर ने वेंडर के ये इनवॉइसेस लिए थे, फिर उन्हें पेमेंट के लिए अकाउंट टीम को फॉरवर्ड कर दिया। ये ज़्यादातर सोल प्रोप्राइटरशिप थी। ये इनवॉइसेस श्वेतांक जैन ने तैयार किए थे, जो माधुरी की मतलब बीवी, साला, हस्बैंड सब मिले भगत, मतलब इतना हराम का खाने का चस्का चढ़ा हुआ इन लोगों को जिसकी कोई हद नहीं है। इन रिक्रूटमेंट फर्मों के बीच में कई तरह की समानताएं पाई गई हैं। इनमें उनकी email address, physical address, formats, bank branches एक है। मतलब जो फर्म, जितने भी फर्म को पेमेंट किया गया रिक्रूटमेंट फर्म को, वो सबका फिजिकल एड्रेस, फॉर्मेट, बैंक, मतलब सब कॉपी पेस्ट मार दिया है, ये समझ लो आप। सबसे खास बात यह कि ये सारी पानीपत की हैं, और सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात कि जो ब्रांच, जो ये फर्म पाई गई हैं, इन रिक्रूटमेंट फर्म पाई गई हैं, सारी पानीपत की हैं। और उससे भी बड़ी बात ये भी पता चला है कि जो इनकी बीवी है, मतलब जो डायरेक्टर की बीवी है माधुरी, असल में पानीपत की रहने वाली है। तो मतलब चोरी पकड़ी गई साफ साफ।
इन्वेस्टिगेशन में पाया गया है कि सिर्फ दो वेंडर को उस काम के लिए BharatPe की तरफ से करीब तकरीबन चार करोड़ रुपए का पेमेंट किया गया, जो कभी किए ही नहीं है। मतलब इन्वेस्टिगेशन में ये भी पाया गया है कि चार करोड़ रुपए ऐसे वेंडर को दिए गए हैं जिन जो पैदा ही नहीं हुए थे, जो कभी थे ही नहीं, उनको पेमेंट भी कर दी गई। मतलब आप समझ लो किसके अकाउंट में पैसा गया है, कोई अंदाजा नहीं उस चीज़ का, आप समझ सकते हो कहाँ गया पैसा वो। यह भी सामने आया कि करीब इक्यावन करोड़ रुपए का पेमेंट ऐसे तीस वेंडर को किया गया जिनका कोई वजूद, मतलब इक्यावन करोड़ रुपए का झोल साफ साफ यहाँ पे नजर आ गया, साफ साफ उनको पाया गया है जिनका कोई वजूद नहीं है। इन वेंडर्स को किए गए पेमेंट को डायरेक्टर ऑफ डीजीसी डीजीजीआई ने पकड़ा था। BharatPe ने सर्विस टैक्स की डिमांड को चैलेंज करने के बजाय पेनल्टी के साथ ग्यारह करोड़ रुपए का भुगतान किया था। मतलब यहाँ पर एक चीज पकड़ने वाली है कि सर्विस टैक्स ने डिमांड किया था BharatPe से ग्यारह करोड़ रुपए की पेनल्टी के साथ। तो नॉर्मली क्या होता है, जो सही बंदा होता है, जो अच्छा बंदा होता है, वो डिमांड को चैलेंज करता है। बट ये लोग इतने बड़े चोर हैं, ये लोग जानते थे कि इन्होंने कुछ गड़बड़ कर रखा है, इन्होंने चुपचाप वो ग्यारह करोड़ रुपए विद पेनल्टी के साथ भर दिया है ताकि इनकी पोल ना खुल सके। इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को डीजी डीजीजीआई की सर्च में इन गड़बड़ियों का पता चला था। मतलब ये बात का पता चला था, झोल का पता चला था इक्कीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को। कोटक वेल्थ मैनेजमेंट के साथ ashneer ग्रोवर की कानूनी लड़ाई शुरू होने से ठीक दस दिन पहले। मतलब ये तो आप लोग जानते ही कोटक वेल्थ मैनेजमेंट के साथ एक झोल हुआ है ashneer ग्रोवर का, लड़ाई झगड़ा हुआ है, जो कि एक ऑडियो वायरल हुई थी उनकी, वो आप जाके सुन सकते हैं, आपको मिल जाएगी नेट पे। डीडीजीआई ने टैक्स चोरी के आरोप में कंपनी के अधिकारी को एक नवंबर को नोटिस भेजा था। कंपनी ने डीजीआई को ग्यारह नवंबर को नोटिस का जवाब भेजा। इस लेटर पर दीपक जगदीश रामन का सिग्नेचर था। एच एन एम की रिपोर्ट में कहा गया है कि गुप्ता प्रोक्योरमेंट के लिए जिम्मेदार था, वह माधुरी का ब्रदर इन लॉ है। मतलब भैया ब्रदर इन लॉ, वाइफ सब मिली भगत हो रखी है यहाँ पर। शुरुआती जांच में पाया गया कि तीस वेंडर से जुड़ा कुल एक्सपेंडिचर तिरपन पॉइंट पच्चीस करोड़ का था। एच एन एम ने BharatPe के बोर्ड को व्यापक जांच की सलाह दी है। इससे यह पता लगाने लगेगा कि कंपनी क्यों ऐसे वेंडर्स को पेमेंट कर रही थी जिनका वजूद ही नहीं है। मतलब कंपनी की हालत ऐसी है कि उसको ये नहीं समझ आता कि झोल कहाँ हुआ है, उसने थर्ड पार्टी को रखा। थर्ड पार्टी ने सारी चीज़ें बताई है कि आपका लगभग तीस वेंडर को ऐसा पेमेंट किया गया है जो तिरपन करोड़ रुपए से ज़्यादा का है। और अभी और ये सब देख के अब आरबीआई की आंखें खुल रही है, सोया हुआ भीम आपका जाग रहा है, सोया हुआ करण आपका जाग रहा है। तो देखिए दोस्तों कैसे लत लगती है हराम का लोगों को खाने की, वो आप इस एग्जांपल से एक, एक और खास तौर पर देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको मेरा इसका Video पसंद आएगा। चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और इस Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि लोगों को पता चल सके कि लोगों को जब हराम का खाने की आदत पड़ती है तो किस किस तरह से वो लोग झोल करना चालू कर देते हैं। आज दोस्तों इतना ही, thank you.